नमस्ते बच्चों, क्लास 12 हिंदी गद्य खन इससे पूर्व हमने जेनिन कुमार का परीचे पड़ा था आज हम उनी के द्वारा लिखे निभन जो इनका महत्रों पूर्ण निभन है बाजार दर्शन वह पड़ रहे हैं बाजार दर्शन वास्तों में इसमें गहरी वेचारिकता और साहित्री सुलब लालित्ती का दुरलब सायोग देखा जा सकता है उब्भोकतावाद और बाजार बाद पर व्यापक चर्चा इस पार्ट के अंतरगत की गई है तो आईए हम पढ़ना शूर करते हैं हमारा निभन बाजार दर्शन एक बार की बात कहता हूँ मित्र बाजार गए तो थे कोई एक मामुली चील लेने पर लोटे तो एकडम पहुत से बंडल पास थे मैंने कहा यह क्या बोले यह जो साथ थी उनका आशे था कि यह पत्नी की महिमा है उस महिमा का में कायर हूँ आदिकाल से इस विशे में पती से पत्नी की ही प्रमुक्ता प्रमाणित है और यहां व्यक्तित्व का प्रश्ण नहीं इस्तित्व का प्रश्ण है इस्तिरी माया न जोड़े तो क्या में जोड़ू फिर भी सच सच है और वहां यहां की इस बात में पत्नी की ओड ली जाती है और याने सहारा मूल में एक और तत्व की महीमा सरविशेश है वह तत्व है मनी बेक अठाथ पेसे की गर्मी या एनरजी पेसा पावर है पर उसके सबूत में आज पास माल टाल न जमा हो तो क्या हो खाप पावर है पेसे को देखने के लिए बेंक हिसाब देखिये पर माल अस बाब मकान को टी तो अन देखे भी दिखते हैं पेसे परचेचिंग पावर या इननी खरीदने की शक्ति के प्रयोग में ही पावर का प्रस है लेकिन नहीं लोग सयमी भी होते हैं वे फिजूल सामान को फिजूल समस्ते हैं वे पेसा बहाते नहीं हैं और बुद्धिमान होते हैं बुद्धि और सयम पुर्वर वह पेसे को जोड़ते जाते हैं वह पेसे की पावर को इतना निश्चय समस्ते हैं कि उसके प्रयोग परिशा उन्हें दरकार नहीं है मतलब जरूर वरत नहीं हैं दरकार से मतलब बस खुद पेसे के जुड़ा होने पर मन गर्व से भरा फुला रहता है मैंने कहा यह कितना सामान ले आए मित्र ने सामने मनी बेग फैला दिया कहा यह देखिए सब उड़ गया अब तो रेल टिकेट के लिए भी बचा हो मैंने तब तए माना की और पेसा होता और सामान आता वह सामान जरूरत की तरफ देख कर नहीं आया अपनी परचेचिंग पावर के अनुपात में आया है लेकिन ठैरिये इस सिलसिले में एक और भी महत्व कातत्व है जिसे नहीं भूलना चाहिए उसका भी इस करतब में बहुत कुछ हाथ है वह महत्व है बाजार मैंने कहा यह इतना कुछ नाहप ले आए याने बेकार ले आए मित्र बोले कुछ न पूछो बाजार है कि शेतान का जाल शेतान याने शेतान से दात परियोग दोस्ट एसा सजा कर माल रखते हैं कि बहया याने निरलच ही हो जो न फसे मैंने मन में कहा ठीक बाजार आमंत्रिक करता है याने बुलाता है कि आओ मुझे लूटो और लूटो सब भूर जाओ मुझे देखो मेरा रूप और किसके लिए है मैं तुमारे लिए हूँ नहीं कुछ चहते हो तो भी देखने में क्या हर्ज है अजी आओ भी इस आमंत्रण में यह खुबी है कि आग्रह नहीं है लेकिन उचे बाजार का मंत्रण मुख होता है और उससे चाह जक्ति है चाह मतलब अभाव चोक बाजार में खड़े होकर आदमी को लगने लगता है कि उसके अपने पास काफी नहीं है और चाहिए और चाहिए मैंने यहां कितना परिमित है परिमित से याने सिमित और यहां कितना अतुलित है कोई अपने को न जाने तो बाजार का यह चोको से कामना से विकल बना छोड़े विकल याने बेचें विकल क्यों पागल असंतोष त्रशना और इश्या से घायर कर मनुष्य को सदा के लिए यह बेकार बना डाल सकता है एक और मित्र की बात है यह दोपहर के पहले के गए गए बाजार से कहीं शाम को पापस आए आए तो खाली हाथ मैंने पूछा कहा रहे बोले बाजार देखते रहे मैंने कहा बाजार को देखते क्या रहे बोले क्यों बाजार तब मैंने कहा लाए तो कुछ नहीं बोले हाँ पर यह समझना आता था कि ननू तो क्या सबी कुछ तो लेने को जी होता है था कुछ लेने का मतलब था शेश सब कुछ को छोड़ देना पर मैं कुछ भी नहीं छोड़ना चाहता था इस से मैं कुछ भी नहीं ले सका मैंने काहा खूब बरमित्र की बात ठीक थी अगर ठीक पता नहीं है कि क्या चाहते हो तो सब और की चाहत तुम्हें घेर लेगी और तब परिणाम तरास ही होगा तरास से ततपरे हैं भहे यानि मन में भहे समा जाएगा गती नहीं होगी न कर्म न तो आप उस काम को कर पाएंगे और ना आपको उस कारी को करने में मचा आएगा बजार में एक जादू है वह जादू आपके राह काम करता है वह रूप का जादू है पर जैसे चुम्बक का जादू रोहे पर ही चलता है वैसे ही इस जादू की भी मर्यादा है जे बड़ी हो और मन खाली हो एसी हालत में जादू का असर खूब होता है जे खाली पर मन भरा ना हो तो भी जादू चल जाएगा मन खाली है तो बाजार की अनिकाने चीजों का निमन तरण उस तक पहुच जाएगा कहीं हुई उस वक्त जे भरी तब तो फिर मन किसकी मानने वाला है मालूम होता है यह भी लू वह भी लू सभी सामान चरूरी और आराम को बढ़ाने वाला मालूम होता है पर यह सब जादू का असर है जादू की सवारी उत्री की पता चलता है कि फैंसी चीजों की बहुत आयत आराम में मदद नहीं देती बलकि खलल ही टालती है थोड़ी तेर को स्वाभी मान को जरुरत से मिल जाता है पर इस से अभी मान की गिल्टी की और खुराक ही मिलती है गिल्टी से ताथ परियर दोश जकर रेशमी डोरी की हो तो रेशम के स्पर्शर के मुलायम के कारण क्या वह कम जकर होगी पर उस जादू की जकर से बचने का एक सीरा साउपाय है वह यह की बाजार जाओ तो खाली मन न हो मन खाली हो तब बाजार न जाओ कहते हैं लूप में जाना हो तो पानी पीकर जाना जाए पानी भीतर हो लूप का लूपन वियत हो जाता है मन लक्ष से भरा हो तो बाजार भी फेला का फेला ही रह जाएगा तब वह घाव बिलकुल नहीं दे सकेगा बलकि कुछ आनन्द ही देगा तब बाजार तुमसे क्रतार्थ होगा यानि तुमारा एहसान मंद होगा क्योंकि तुम कुछ न कुछ सचा लाब उसे दोगे बाजार की असली कतार्थ हत्ता है आवश्यक्ता के समय काम आना यहां एक अंतर चिन्ह लेना बहुत जरूरी है यानि अपनी पहचान मन खाली नहीं रहना चाहिए इसका मतलब यह नहीं कि वह मन बंद रहना चाहिए जो बंद हो जाएगा वह शुन्य हो जाएगा शुन्य होनी का अधिकार बस परमात्मा का है जो सनातल भाव से संपून है शेश सब अपून है इससे मन बंद नहीं रह सकता सब इच्छाओं का निरोध कर लोगे यह जूट है और अगर इच्छा निरोधस पतह का ऐसा ही नकारात्म करत हो तो वह तब जूट है वेसे तब की राहा रेगिस्तान को जाती होगी मौक्ष की राह वह नहीं है ठाट देकर मन को बन कर रखना जड़ता है लोग का यह जितना नहीं है कि यहां जहां लोग होता है यानि मन में वहां नकार हो यह तो लोग की ही जीत है और आदमी की हाथ आख अपनी फोर रादी तब लोगनिय के दर्शन से बचे तो क्या हुआ एसे क्या लोग मिट जाएगा और कौन कहता है कि आख फूटने पर रूप दिखना बंद हो जाएगा क्या आख बंद करके ही मन सपने नहीं दे लेते हैं और फिर सपने क्या चेन भंग नहीं करते इससे मन को बंद कर डालने की कोशिश तो अच्छी नहीं वह अकारत है यान वाला योग है शायद हट ही हट योग नहीं इससे मन क्रश भले हो जाए और पीला और अशक्त जैसे विद्वान का ग्यान वह मुक्त ऐसे नहीं होता इससे वह व्यापक की जगह संक्रिण और विराट की जगह शुद्र होता है संक्रिण सेतात पर यह सुकुड़ा हुआ और शुद्र याने छोटा इसलिए उसका रोम रोम मूंद कर बंध मन को करना ही चाहिए वह मन पून कब है हम में पूनता होती तो परमात्मा से भिन हम महाशुन्य ही न होते अपून है इसी से हम है सच्चा ग्यान सदा इसी अपूनता के पोत को हम में गहरा करता है सच्चा कर्म सदा इस अपूनता की स्विक्रती के साथ होता है अतह उपाए कोई वही हो सकता है जो बलात अर्थात जवर जस्ते मन को रोपने को न कहे जो मन को भी इसलिए सुने क्योंकि वह अप्रयोजनी है सेतात परे बिना उतेश्य का रूप में हमें नहीं प्राप्त हुआ है हाँ मन मानेपन की छूट मन को न हो क्योंकि वह अखिल का अंग है याने संपूर्ण संसार का या समरपन का खुद कुल नहीं है पड़ोस में एक महा अनुभाव रहते हैं जिनको लोग भगत जी कहते हैं चूरन बेजते हैं यह काम करते हैं जाने उन्हें कितने बरस हो गए हैं लेकिन किसी एक इपी दिन चूरन से उन्होंने च्छ आने बेज़े से ज्यादा नहीं कमाई चूरन का आसपास सरनाम है याने प्रसिद्ध है और खुद खुद लोग प्रेव हैं कहीं व्योजाई का गूर पकड़ लेते और उस पर चलते तो आज खुश हाल क्या माला माल होते याने धन्वान होते क्या कुछ उनके पास न होता इधर दस वशों से मैं देख रहा हूँ उनका चूरन हाथो हाथ बिख जाता है परवन न उसे थोप देते हैं न व्यापारियों को बेशते हैं पेश की आडर कोई नहीं लेते बंधे वक्त पर अपनी चूरन की पेटी लेकर घर से बाहर हुए नहीं की देखते देखते छे आने की कमाई उनकी हो जाती है लोग उनका चूरन लेने को उस्थुक जो रहते हैं चूरन से भी अधिक शायर वह भगत जी के प्रती अपनी सत्थ भावना का देदेने को उस्थुक रहते हैं याने पेचें रहते हैं परच्छ आने पूरे हुए नहीं की भगत जी बाकी चूरन बाल को उम्हस्त बाट देते हैं कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई उन्हें 25 पेसा भी दे सकें कभी चूरन में लापरवाई नहीं हुई और कभी रोग होता भी मैंने उन्हें नहीं देखा है और तो नहीं लेकिन इतना मुझे निश्चय मालूम होता है कि इन चूरन वाले भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चल सकता कहें आप भुल न कर बेठियेगा इस पंक्तियों को लिखने वाला में चूरन नहीं बेशता हूँ जी नहीं ऐसी खलकी बात भी न सोचिएगा यह समझेगा कि लेक में किसी भी मान्य पाठक से उस चूरन वाले को स्वेस्ट बताने की मैं हिम्मत कर सकता हूँ क्या चाने उस भूले आदमी का अक्षर ज्यान तक भी है या नहीं और बड़ी बाते तो उसे मालूम क्या होँगी और हम आप न जाने कितनी बड़ी बड़ी बाते चानते हैं इससे यह तो को सकता है कि वह चूरन वाला भगत हम लोगों के सामने एकडम नाचीज आदमी हो नाचीज से तातपरे महत्व ही लेकिन आप पाठकों की विद्वान शेनी का सगस्य होकर भी मैं यह स्विकार नहीं करना चाहता हूँ कि उस अपदात अपदात जिसका अस्ति अपदात प्राणी को वह प्राप्त है जो हम में से बहुत कम कोशायत प्राप्त होता है उस पर बाचार का जदुवार नहीं कर पाता माल बिच्छा रहता है और उसका मन अडिक रहता है पेशा उस से आगे होकर भीक तक मांगता है कि मुझे लो लेकिन उसके मन में पेशे पर दया नहीं समाती वहा निर्मम याने हरदे में दया का भाव नहोना व्यक्ति पेशे को अपने आहत गर्व змें बिल लगता ही छोड़ देता है याने रोता हुआ छोड़ देता है एसे आदमी के आगे क्या पेसे की वियंग शक्ती कुछ भी चलती होगी, क्या वह शक्ती कुंठित रहकर सजल ही न हो जाती होगी, कुंठित याने की हीन भावना से ग्रस्त होना, पेशे की वियंग शक्ति की सुनिये वह दारून है मैं पेजल चल रहा हूँ की पास ही धूल उडाती निकल गई मोटर वह क्या निकली मेरे कलेजे को कॉंधती एक कठीन वियंगे की लीग ही आर से पार हो गई यहां लीग से ताथ कर यह मर्यादा जैसे किसी ने आखों में उगली देकर दिखा दिया हो की देखो उसका नाम है मोटर और तुम उससे वंचित हो यह मुझे अपनी ऐसी विडमना मालूम होती है की बस पूछिये मत विडमना याने दुख मैं सोचने को हो आता हूं कि हाई यही मापाप रहे गए थे जिनके यहां मैं जन्म लेने को था क्यों न मैं मोटर वालों के यहां हुआ उस वियंग में इतनी शक्ति है की जरा मैं मुझे अपने सगों के प्रति क्रतग्न कर सकती है लेकिन क्या लोग वेभों की यह वियंग शक्ति उस चूरण वाले अकी चितकार मनुश्य के आगे चूर चूर होकर ही नहीं रह जाती अकी चितकार याने गरीब या अर्थ हीं वेकती जिसके पास धन नहों चूर चूर क्यों कहो पानी पानी तो वह क्या बल है जो इस तीखे व्यंग के आगे ही अजे ही नहीं रहता बलकि मानों उस व्यंग की फूरता को ही पिखला देता है उस बलको नाम जो दो पर वह निश्चे उस तल की वस्तून नहीं है जहां पर संसारी व्यबभव फलता फूलता है वह कुछ अपर जाती काता तो है लोग spiritual कहते हैं यानि आध्यात्मिक या आत्मिक आत्मिक धार्मिक नेतिक कहते हैं मुझे योगिता नहीं कि मैं उन शब्दों के मैं अंतर देखूं और प्रतिपातन करूं मुझे शब्द से सरोकार नहीं मैं विद्वान नहीं कि शब्दों पर अठूं लेकिन इतना तो है कि जहां त्रश्टा है बटोर रखने की स्प्राहा है याने इच्छा है वहां उस ब व्यभू की चाह में वेक्ति की निर्बलता ही प्रमानित होती है निर्बल ही धन की और जुकता है वहां अबलता है वहां मनुश्य पर धन की और चेतन पर जड़ की विजय है एक बार चूरण वाले भगत जी बाजार चोक में देख गये मुझे देखते ही उन्होंने जय जयराम किया मैंने ही जयराम कहा उनकी आखें बन नहीं थी और न उस समय वह बाजार को किसी भाती कोस रहे मालूम होते थे रहा में बहुत लोग बहुत बालक मिले जो भगत जी द्वारा पहचाने जाने के चुक थे बगत जी ने सबको ही हसकर पहचाना सबका अभिवादन लिया और सबका अभिवादन किया इस से तनिक भी यह नहीं कहा जा सकेगा कि चोक बाजार में होकर उनकी आखें किसी से भी कम खुली थी लेकिन भोचके हो रहने की लाचारी उ सो पेश उन्हें नहीं था और खोव से खड़े नहीं वह रह जाते थे भादी-भादी की बढ़िया माल से चोख भ़ रा पड़ा है उस प्रते प्रक्रृती अप्रीती इस भगत के मंपर नहीं है जैसे उस समूचे माल के प्रती भी उनके मन में आशिरवात हो सकता है विद्रों नहीं पसंताब ही भीतर है क्योंकि कोई रिक्त भीतर नहीं है देखता हूँ कि खुली आंग तो स्टोर मगन वह चोक बाजार में से चले जाते हैं रहा में बड़े बड़े फैंसल स्टोर पर्ग रह जाते हैं पर कहीं भगत नहीं रुपते हैं तो एक छोटी पनसारी की दुकान पर रुपते हैं वहां दो-चार अपने काम की चीज ली और चले आते हैं बाजार में हड़ पुरबक विमुपता उनमें नहीं हैं लेकिन अगर उन्हें जीरा और काला नमक चाहिए तो सारे चोक बाजार की सत्ता उनके लिए तब ही तक है तब ही तक उपयोगी है जब तक वहां जीरा मिलता है जरुरत भर जीरा वहां से ले लिया की फिर सारा चोक उनके लिए आसानी से नहीं के बराबर हो जाता है वो मानते हैं कि जो उन्हें चाहिए वह जीरा नमक बस बिखरा रहता है चोप की चाननी दाएं बाएं भूकी की भूकी फेली रह जाती है क्योंकि भगत जी को जीरा चाहिए वह तो कोने वाली पंसारी की दुकान से मिल जाता है और वहां से सहज भावस में लिया गया है इसके आगे आसपास अगर चाननी वीची रहती है तो बड़ी खुशी से वीची रहे भगत जी से वेचारी का कल्यान ही चाहते हैं यहां मुझे ग्यात होता है कि वाजार की सार्थक्ता भी वही मनुश्य देता है जो जानता है कि वह क्या चाहता है और जो नहीं जानते कि वे क्या चाहते हैं अपनी परचेजिंग पावर के गर्व में अपने पेसे से केवल एक विनाशक शक्ती शेतानी शक्ती लियंग की शक्ती ही बाजार को देते हैं न तो वे बाजार से लाब उठा सकते हैं न उस बाजार को सच्चा लाब दे सकते हैं वे लोग बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं जिसका मतलब है कि कपट बढ़ाते हैं कपट की बढ़ती का अर्थ परसपर में सद्भाव की घटी इस सद्भाव के हास पर आदमी आपस फिर रहे ही नहीं जाते और आपस में पोरे रहे गाहक और बेचक की तरव व्यवार करते हैं मानों तोनों यूसे को ठगने की घात में हो एक किहानी में दूसरे का अपना लाब दिखता है और यह बाजार का बलकि तिहास का सत्य माना जाता है इसे बाजार को बीच में लेकर लोगों में आविशक्ताओं का आदान प्रदान नहीं होता बलकि शोशन होने लगता है तब कपट सफल होता है निश कपट शिकार होता है ऐसे बाजार मानवता के लिए विडमना है और जो ऐसे बाजार का पोशन करता है जो उसका शास्त्र बना हुआ है वह अर्थ शास्त सरा सर्थ उंधा है यहने उल्टा है वह माया वी शास्त है वह अर्थ शास्त अनिती शास्त है अर्था जिस प्रकार मनुश्य माया में फसकर उची कनूची की पहचान नहीं कर पाता उसी प्रकार उस बाजार को न तो समझ पाता है और नहीं उसका ठीक से उप्योग कर पाता ह एसे बजार का शास्त अर्शास्त न होकर और नीती शास्त है एसे बजार में मानवी सदगुणों का कोई स्थान नहीं मिलता है